से चार धाम, केदार नाथ, बदरी नाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री के मारगोंने, भूसखलन, सिंकिंग जून, अंधे मोड आधी दुरघटना मैं सैक्णों स्थलों के कई आघातों से गुजरते हुए, पक डंडियों से सड़कूं तक का सफर तै किया है। प्रत्य एक वर्ष, लाखूं की संख्या में, तीर्थ यात्री और देशी विदेशी परिटक, चार धाम, एवं सिखूं के पवित्र तीर्थ स्थल, हेम कुंट साहिब, फूलूं की घाटी, और ओली में एडवेंचर खेलूं के लिए उत्तरा खंड की यात्रा करती हैं। इस यात्रा में उन्हें तमाम मुश्किलूं का सामना करना पड़ता है। बारिश के मौसम में ये यात्राएं और दुरगम एवं दुशकर हो जाती है। पहन सर्वेक्षन और अध्यन के बाद साथ पैकेजेस के माध्यम से आकार दिया है। जिसकी शुरुवात रिशिकेश से होगी। किलोमीटर एनच एक सुनो का विकास लागत एक हजार एक सो चै करोड रुपई। रिशिकेश से धारासू एक सो चवालेस किलोमीटर एनच चौरानवे का विकास। खर्च एक हजार चैसो साथाईस दशमलव पांच शून्य करोड रुपई। धारासू से यमुनोत्री 95 किलोमीटर एनच चौरानवे का विकास। लागत 1,920 करोड रुपई। धारासू से गंगोत्री 124 किलोमीटर एनच एक सो आठ का विकास। लागत 2,089 करोड रुपई। तनकपुर से पिथोरागड 148 किलोमीटर नैशनल हाईवे 125 का विकास। खर्च 1557 करोड रुपई। इन मारगों पर कुल 132 पुलों की श्रंखला बनेगी। जिसमें 25 हाइफलड लेवल ब्रिज और 107 मैनर ब्रिज शामिल है। तेरा बाईपास कई शहरों को जाम फ्री बना देंगे। चार धाम क्षेत्र की नदियां और हिम गिरी का पानी सडकों की बरबादी में एहम भूमिका निभाते हैं। जगह जगह रिवर प्रोटेक्शन वॉल 3889 कलवर्ट राज मारगों की सुरक्षा का हल बनेंगे। पागल नाला। लांबागड जैसे 38 लैंड्सलाइट स्पोट पर स्टील जाली, सॉयल नेलिंग, गैवियन वॉल, स्क्वार मैस वेजिटेशन, जियो सिंथिटिक ट्रीटमेंट की आधुनिक तक्नीक का उप्योग होगा। देव प्रयाक जैसे 3 सिंकिंग जोन का ट्रीटमेंट भूस खलन से सड़कों को सुरक्षित करेगी, 4 वायडक्ट का निर्मान होगा। जिसमें मरीन पॉइंट रिवर वायडक्ट तथा सोन गंगा अलकननदा नदी के पानी से सोन गंगा की 775 मीटर लंबी माउंटेंट वायडक्ट राजमार्ग को 25 मीटर उंचा पहुचा देगी। दो महत्वपून टनल भी विक्सित होंगी। 5 किलोमीटर सिल्क यारा बैंड टनल 25.5 किलोमीटर अंतर को कम कर देगी और परियावरन अनुकूल बना देगी। पेट्रोल और डीजल की बड़ी बचत के साथ कभी धकान से चूर करने वाली ये यात्रा अब केवल 10 मिनिट की प्रदूशन मुक्त सुखदाई यात्रा बन जाएगी। जगह जगह इमजेंसी ले बेज विक्सित होंगी जो परिशानी भरी यात्रा को आनंद मई बनाएंगी। चार धाम यात्रा सभी मौसम में सुगम एवं आनंद मई बनाने के लिए 18 रोट साइड एमिनिटीज, 145 बस बेज भी विक्सित होंगी। नौ ट्रग बेज क्षेत्र के व्यवसाई उन्नती में एहम भूमी का निभाएंगी। वर्ष 2020 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का लक्ष है भूमी अधिग्रहन। और प्रभावित लोगों का पुनरवास भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है। प्रोजेक्ट की उपलब्धियों में शामिल है एक्सिडेंट स्पॉट एवम दुरघटनाओं के आंकड़ों में उलेखनिय कमी। खत्रे की सूचना वाले बोड जन सुविधा के पत दर्शक बनेंगे। जो तीर्थ यात्रियों एवम परेटकों में सुरक्षित यात्रा के विश्वास को कई गुणा बढ़ाएंगे। हजारों युवाओं को रोजकार, चीन से सटी भारती सीमा को सुरक्षा और यात्रा के समय में 30 से 40 प्रतिशत कमी। चारधाम राजमार्क विकास परियोजना, उत्तराखन राज्य की आर्थिक एवम सामाजिक उन्नती तथा पहाडिक शेत्रों के विकास में मील का पत्थर साबित होगी।